दोस्तो आज मैं आपको इंडियान ट्विलर मार्केट का वन अब दी मोस्ट पॉपुलर 110cc उनिसेक्स स्कूटर टीवीएज जुपिटर स्टैन्डर्ड मोडेल का और एक कालर वारियन दिखाने वाला हूँ इससे पहले मैं इस स्कूटर की मैट ग्लू, वालनाट ब्राउन, टाइटनियम घ्रे और ग्लॉजी वाइट कलर दिखाया था और आज मैं आपको वालकेनो रेड और ग्लॉजी रेड कलर वेडियन दिखा रहा हूँ आज की इस वीडियो में मैं इसी स्कूटर की एक डिटेल रिव्यू आपको दूँगा आप इस वीडियो को आखिर तक देखें और कॉमेंट में बताएं इस स्कूटर के बारे में आपका ओपिनियन क्या है अगर आपने अभीता की इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन को दाबकर देखें इस स्कूटर की एक्सवरूम प्राइस कोलकता है 66,513 रुपीज मैं ये वीडियो बना रहा हूँ शूफ और टो हावडा में अगर आप हावडा या फिर कोलकता से हैं तो इस स्कूटर की अन्डूर्ड प्राइस और फाइनन्स कीम जानने के लिए डेस्क्रिप्शन पे दिया गाया नंबर पर कॉल कर सकते हैं ओवरल लुक्स की बात करेता दोस्तो आभी आप इस स्कूटर का वलकन रेड और ग्लॉजी रेड कलर को देख रहे हैं पेंट क्वालिटी में एक TVS में कोई कम्प्रोमाइस नहीं किया और एक बहतरीन क्वालिटी का पेंट इस स्कूटर में दिया गया है हेडलाइट के उपर यहाँ पे TVS बैजिंग देखने को मिलेगा और दोस्तो इस स्कूटर में फुली LED हेडलाइट आपको मिलेगा यहाँ पे 3D क्रोम कालर में TVS ब्रैंडिंग क्या गया है फ्रॉंट इंडिकेटर की तरफ देखे तो दोस्तो इस स्कूटर का फ्रॉंट इंडिकेटर बॉडी के साथ ही इंडिकेटर है और यह दोनोग इंडिकेटर ही पाल्प टाइप इंडिकेटर है फ्रॉंड मटगाट की तरफ देखे तो इस पूटर में बॉडी कलर से मैच्ट मेटल मटगाट दिया गया है दूसरे स्कूटर का फ्रॉंड साइट में टिलिस्कोपिक सस्पेंशन ही आपको मिल जाएगा स्कुडर का front wheel में मिलेगा synchronous braking technology के साथ 130 mm diameter का trunk brake Synchronized braking एक ऐसा टेकनोलोजी है जिसके चलते rear brake दबाने से front brake तरी gestional दब जाता है और उसके वजे से स्कुडर का braking power and stability और जाता है स्कुडर में high agility underbone type changes के use गया गया है और दोस्तों स्कुडर का footboard का color body color से matched है रियार साइट कावल पे क्रोम कालर में 3D जुपिटर ब्रैंडिंग देखने को मिलेगा और टेल लाइट की तरब देखे तो फुली LED टेल लाइट यहाँ पे आपको मिलेगा और रियार साइट का जो इंडिकेडर है वो भी बोडी के साथ ही इडिक्रेट है अब टेखनिकल स्पेसिफिकेशन की बात करें तो यह स्कूडर अभी BS6 कंप्लाइट 109.7 cc फूल इंजेक्टिर सिंगे सिलिंडर एयार कूल सीवीटिय एंजिन के साथ आ रहा है जो 7500 rpm में मैक्सिमाम 5.5 kW और 7.37 bhv पावार और 5500 rpm में मैक्सिमाम 8.4 Nm टॉर्ट प्रोवाइट करेगा माइलेज की बात करें तो DVS मोटरोस का कहना है के पहले से 15% माइलेज इंप्रूव होगा इस PS6 वैरियन में उनका यह भी कहना है के अभी यह स्कूटर 50 km से ज्यादा माइलेज प्रोवाइट करेगा एक्सास्ट मॉफलर में CVTI और PS6 बैजिंग भी देखने को मिलेगा रियर सस्पेंशन की बात करें तो इस स्कूटर का रियर में गैस चार्ज्ट मुनोसक सस्पेंशन आपको मिल जाएगा और इस स्कूटर का रियर में 130 mm डाइमीटर वाला ड्रॉम डेक दिया गया है इंटेरीयर की ता देखे तो मैट फिनिश इंटियर इयर इस स्कूटर में देखने को मिलेगा इस इंटियर की राइट साइड में ignition की दिया गया है मिडिल में यहाँ पे एक हुक मिलेगा जिसमें आप बैक वगेड़ा टांग के ले जा सकते हैं लेफ्ट साइड में यहाँ पे पहले चोक लिवर दिया जाता था और यहाँ पे एक बकेट भी आपको मिल जाएगा लेक स्पेस की बात करें तो दोस्तों आप देख सकते हैं इस स्कूटर का लेक स्पेस भी काफी बढ़ा है मेरा पैर हने के वावजूद भी काफी स्पेस यहां पे अभी भी है यहां सीट के सामने भी एक हुकाप को मिल जाएगा अब स्वीच कांसोल की तरब देखे तो डिसेंट का स्वीच कांसोल यहां पे देखने को मिलेगा लेफ्ट साइट में पास बीम, हाई लो बीम, इंडिकेटर और हाउन स्वीच मिलेगा और राइट साइट में मिलेगा इलेक्टिक स्टाट स्वीच इंस्ट्रूमेन क्लस्टर के तरह देखे तो इस कुटर में अनलोग इंस्ट्रूमेन क्लस्टर मिलेगा इस इंस्ट्रूमेन क्लस्टर में स्पीडोमीटर, ओडोमीटर और फ्वेल स्टाडस इंडिकेटर मिलेगा इसके साथ साथ low fuel indicator, high beam indicator, turn light indicator, engin malfunction indicator, eco indicator और power indicator भी मिल जाए इस scooter में wheel cushion white seat दिया जा है और आप देख सकते हैं कि ये seat बहुती सॉफ्ट और यहार side में metal pillion wrapper भी हापी आपको भल जाए food space की बात करे तो इस scooter में 22 liter capacity वाला food space मिलेंगा और यहां पे OPD पोड़ आप देख पाएंगे इसकुडर का फ्यल फिलिंग कैब सीट के बाहर ही मिलेगा और इसकुडर का फ्यल टेंग कापसिटी है 6.6 लिटर और इसके उपर में TVS बैजिंग भी देखने का मिलेगा दोस्तो इसकुडर का ग्राउंड क्लियर एंसे 150 मिलेमिटर सी टाइट है 765 मिलेमिटर इसकुडर का कर्व वेट है 107 केजी और विल बेज है 1275 मिलेमिटर विल्स हंटार्स की बात करेते दोस्तो इसकुडर का फ्रॉंट एंड रियर दोनों गुज में ही नैंटी बाइनटी साइज का ट्यूबले स्टाइब बिलेमिटर और इसकुडर में 12 बिंज डायमिटर वाला एलाएफ वील रिम का यूज क्या गया है तो दोस्तो ये था टीवेस जुपिटा स्टाइनर्ड मॉडल का वालकन और रेट कलर वैडियन का एक डिटेल वाकर रिंडी है आपको ये स्कुडर कैसा लगा इस स्कुडर के बाड़े में आपका उपिनियन क्या है कॉमेंट सेक्सान में कॉमेंट करके मुझे सरूर बताइएगा आज के लिए बस इतना ही फिर मिलेंगे अगले इसे वीडियो में अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत पुलिएगा थैंक्स पर वाचिंग राइट सेफ जैह हिंद चाओ अगरे वाच्छा लाइगा अगरे चाओ